चलिए, प्रश्न है हमारा यहाँ पर कि एक दर्जन कॉपियों का मूल्य बयालीस रुपये है। एक दर्जन कॉपियों का मूल्य यहाँ पर बयालीस रुपये दिया हुआ है, पांच कॉपियों का मूल्य निकालें। ठीक है, तो इस प्रश्न को आपको क्या करना है कि ऐकिक नियम से अगर हल करना है तो कैसे हल करोगे। इस प्रश्न को हम ऐकिक नियम से करेंगे, बहुत ही आसानी से करेंगे और ऐकिक नियम जो है बहुत ही आसान होता है। तो चलिए इसको हम हल करते हैं। देखिए यहाँ पर एक दर्जन कॉपियों का मूल्य यहाँ पर बयालीस रुपये दिया हुआ है, पांच कॉपियों का मूल्य निकालना है तो कैसे निकालेंगे। देखिए वह नियम जिसमें सबसे पहले एक इकाई का मान ज्ञात किया जाता है, एक इकाई का मान ज्ञात किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, ऐकिक नियम कहते हैं। तो हमारा यहाँ पर एक दर्जन दिया हुआ है तो हम पहले लिख देंगे कि एक दर्जन, एक दर्जन बराबर हमारा हो जाएगा बारह इकाइयाँ। ठीक है, बारह इकाइयाँ हमारा हो जाएगा। एक दर्जन कॉपी यानी कि हमारा बारह कॉपी। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि बारह कॉपियों का मूल्य जो प्रश्न में दिया हुआ है बयालीस रुपये, इसको हम पहले लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे कि एक कॉपी का मूल्य निकालेंगे, एक कॉपी का मूल्य हमें निकालनी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कि एक कॉपी का मूल्य, एक कॉपी का मूल्य निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको भागा कर देना है। इस बयालीस को इस बारह से आपको भागा करना है। ठीक है, बारह कॉपियों का मूल्य यहाँ पर बयालीस रुपये है तो बयालीस को अगर बारह से भागा करेंगे तो हमारा एक कॉपी का मूल्य निकल के आ जाएगा। ठीक है, इसको हम क्या करेंगे, काटेंगे छः से, छः दूनी बारह हो जाएगा और छः सत्ते हमारा बयालीस हो जाएगा, यानी कि हमारा उत्तर जो है यहाँ पर सात बटे दो आ गया। सात को अगर दो से भागा करोगे तो आपका साढ़े तीन रुपये निकल के आएगा। अगर आपको एक कॉपी का मूल्य निकालना है तो आपको भागा कर लेना है, सात को दो से भागा करेंगे तो हमारा साढ़े तीन रुपये आ जाएगा। इसको आप लिख सकते हो, ठीक है, या तो इसको नहीं लिखने से भी चलेगा, इसको हम सात बटे दो ही रहना देते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमें पांच कॉपी का मूल्य निकालना है। इसको भागा करने से भी चलेगा, नहीं करने से भी चलेगा। ठीक है, अगर आपको एक कॉपी का मूल्य निकालना है तो आपको भागा करके उत्तर निकाल लेना है साढ़े तीन रुपये। ठीक है, यहाँ पर हमें पांच कॉपियों का मूल्य निकालनी है तो हमें लिखना है कि यहाँ पर पांच कॉपियों का मूल्य यहाँ पर सात बटे दो था तो सात बटे दो लिखेंगे। एक कॉपी का मूल्य हमारा सात बटे दो है, हमें निकालना है पांच कॉपी का मूल्य, पांच कॉपियों का मूल्य, तो हमें क्या करना है, पांच गुना कर देना है। ठीक है, काम खत्म हो गया हमारा और कुछ नहीं है। सात पंचे हो जाएगा हमारा पैंतीस, पैंतीस नीचे हमारा है दो, पैंतीस को अगर हम दो से भागा कर देंगे तो हमारा आ जाएगा साढ़े सत्रह रुपये।
ये हमारा उत्तर निकल के आ गया। इस तरह से आप निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान है। तीन लाइन में, तीन लाइन में आपका जो है उत्तर आ जाएगा। ये हमारा होता है ऐकिक नियम। बारह कॉपियों का मूल्य बयालीस रुपये, एक कॉपी का मूल्य बयालीस को बारह से भागा कर दीजिए, जो उत्तर आएगा आपका एक कॉपी का मूल्य हो जाएगा। फिर पांच कॉपियों का मूल्य निकालना है तो जो भी एक कॉपी का मूल्य आया है उसके साथ आपको पाँच से गुना कर देना है, तो हमारा आ जाएगा पांच कॉपियों का मूल्य। इस तरह से आप इसको हल कर सकते हो। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों में शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।